नमस्कार दोस्तों, मैं आपका एस्ट्रो भाई सुभाष शर्मा लाल किताब के ज्ञान में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, मुझे आशा है कि आप जो है लाल किताब के ज्ञान को काफ़ी जो है एंजॉय कर रहे होंगे, काफ़ी कुछ सीख रहे होंगे और साथ ही साथ ये चिलचिलाती गर्मी भी आप एंजॉय कर रहे होंगे। तो दोस्तों, आज की हमारी चर्चा है कि जो lottery खेलते हैं लोग, satta लगाते हैं, gambling करते हैं, share market में जो इन्वेस्टमेंट करते हैं, वो कौन से लोग होते हैं जो इस धंधे में सफल हो जाते हैं। कई लोग जो है उजड़ जाते हैं, यानी कि बर्बादी ही बर्बादी उनको मिलती है। तो इसके पीछे कई कारण होते हैं। उन कारणों में से सबसे मुख्य कारण होता है हमारी कुंडली में बुध की स्थिति। देखिए, अगर बुध खाना नंबर सात में है या बुध खाना नंबर बारह में है, तब इस केस में लाल किताब में कहा गया है कि हवाई व्यापार, satta, lottery, जुआ इत्यादि में इंसान जो है कहीं ना कहीं नुकसान झेलता रहेगा। अब इसके अलावा ओवरऑल अगर हम बुध को देखें, कई लोग, जरूरी नहीं कि बुध नंबर सात में है या बुध नंबर बारह में है तो ऐसे व्यक्ति हमेशा ही डूबते हैं। ऐसा भी हो सकता है कि ऐसे व्यक्ति जुआ, lottery या satta ही ना खेलते हों। तो कंडीशन डिपेंड करती है कि किस तरह का व्यक्ति है और किस तरह से वो अपने जीवन में नुकसान झेल रहा है। कई लोगों को आपने देखा होगा share market का बिजनेस करते हैं और काफ़ी पैसा कमा लेते हैं। कई लोग जो है जुआ वगैरह खेलते हैं, gambling वगैरह करते हैं। इंडिया में तो इंडिया में भी होता है, पर अब्रॉड में कई लोग जो जाते हैं वहाँ तो gambling एक तरीके से पेशा है और जो है शौक है, यानी कि दिन भर इंसान पैसा कमाएगा, शाम को थकावट उतारने के लिए gambling के लिए कसिनो वगैरह में चला जाएगा। अब यही सब चीज़ें हैं कि इंसान कब और किस समय में जो है पैसा कमाता है। देखिए, अगर कुंडली में आपके बुध सही है तो आपकी बुद्धि सही डायरेक्शन में काम करेगी, सही तरीके से आप पैसा धन अर्जित करोगे और आपकी कम्युनिकेशन भी काम करेगी। अगर मान लीजिए कुंडली में बुध भी मंदा है और साथ में राहु भी मंदा है, तब ऐसा इंसान इसी कारण से उजड़ता है। आपने देखे होंगे लोग lottery खेलते हैं या फिर share market में बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट कर दी और एक समय में आया कि वो जीरो हो गए। तो यही सब चीज़ें इंसान को एक राजा बनाती हैं और एक बार तो फकीर भी बना देती हैं। तो डिपेंड करता है अब बुध को आप कितना अच्छा रखते हैं। देखिए, बुध को जैसे कि लाल किताब के अनुसार कहा गया है कि बुध आपकी कम्युनिकेशन है, बुध आपका व्यापार है, बुध आपकी सोचने की शक्ति है, किस तरीके से किस डायरेक्शन में आप सोचते हैं। अगर बुध सही होगा और ये जितने भी धंधे हैं, lottery, satta, जुआ, gambling और share market, ये सब के सब बुध से देखे जाते हैं। अगर बुध आपकी कुंडली में कहीं पर भी बुध मंगल के साथ है, बुध राहु के साथ है, बुध केतु के साथ है, अगर बुध चंद्र के साथ है और ये दोनों रद्दी हैं, तब इस केस में ऐसे इंसान को इन चीज़ों से दूरी पकड़नी चाहिए। अगर वो इन चीज़ों में आगे बढ़ेगा या फिर lottery सट्टा या फिर एक तरीके से रिस्क लेने वाले काम करने, जो भी जिसमें आपको जैसे कि कई बार ऐसा होता है कि हम रिस्क लेके कोई काम करते हैं, यानी कि हमने एक बार पैसा दिया और उसका जो है कई गुना मिलके हमको वापस मिल गया। कई बार लोग ब्याज पे पैसा देते हैं, ब्याज पे पैसा देते हैं और उनका पैसा ही डूब जाता है, यानी कि सामने वाले ने बेवकूफ़ बना के आपसे पैसा ले लिया और आपकी बुद्धि ने काम नहीं किया, आपने कोई श्योरिटी नहीं ली, आपने कुछ नहीं किया और आपने पैसा दे दिया ये लालच में कि कल के दिन ये मुझे दस परसेंट बीस परसेंट ब्याज के साथ मुझे लौटाएगा। ना तो आपका ब्याज मिला ना आपका पैसा मिला। यही होता है कि जब बुद्धि उलट चलती है तब इंसान जो है ऐसी गलतियां कर देता है। और यही कारण है कि लाल किताब में खाना नंबर बारह वाले को साफ तौर के ये कहा गया है कि ऐसा व्यक्ति ना तो कोई हवाई कारोबार करे, ना जुआ, lottery, सट्टा इत्यादि इनमें कभी भी इन्वॉल्व हो। अगर इन्वॉल्व होगा तो उसका जो है नुकसान ही होगा और साथ ही साथ वो धन के लिए हमेशा तरसता रहेगा। क्योंकि हवाई व्यापार यानी कि इंपोर्ट एक्सपोर्ट, कई लोगों के इंपोर्ट एक्सपोर्ट के बिजनेस होते हैं, वो भी लोग परेशान होते हैं। कई लोग शेयर मार्केट में इतनी बड़ी बड़ी अमाउंट लगा देते हैं कि उनकी अमाउंट जो है फंस जाती है। तो यहाँ पर हमें सबसे पहले अगर मान लीजिए आपकी कुंडली में शनि या बुध का योग है, कंडीशंस को मैं अब यहाँ पर आपको समझा देता हूँ कि कौन से लोग जो है बुध से यानी कि बुध की अच्छी अवस्था होने के कारण शेयर मार्केट या फिर lottery, जुआ, सट्टा में जो है पैसा कमाते हैं। अगर शनि के साथ बुध है और दोनों की हालात अच्छी है, अगर राहु के साथ संबंध इनका नहीं बन रहा है, मान लीजिए शनि और बुध खाना नंबर दस में है, तब इस केस में शनि अच्छा कहलाया जाएगा। शनि और बुध खाना नंबर सात में है, तब इस केस में शनि अच्छा कहलाया जाएगा और साथ में बुध भी अच्छा होगा। और साथ में अगर इनका संबंध कहीं पर भी दुश्मन ग्रहों से नहीं बन रहा होगा तो आप समझ लीजिए कि आपका जो है यहाँ पर बुध अच्छा है, आपकी कम्युनिकेशन अच्छी होगी, आपका सोच समझने का तरीका अच्छा होगा, यानी कि आप एक रुपये से दस रुपये बनाने की काबिलियत रखते होंगे। मगर फिर भी मैं आपको यही सलाह दे दूं कि जुआ, lottery, सट्टा ये एक बार तो आपको अर्श पे पहुंचा देते हैं, पर बाद में आपको गिरना फर्श पर भी फर्श पर ही पड़ता है। तो ये चीज़ें अपने दिमाग में मेजरली आपको बिठा के रखनी है कि हमें ये नहीं कि आपका दिमाग चलो मैंने आज एक लाख कमा लिए, मैंने आज दो लाख कमा लिए, तो ये सब इतनी कमाई इतनी चल रही है तो मैं साथ ही साथ मैं बड़ी अमाउंट कर दूं। एक दिन ऐसा आता है कि आपने बड़ी अमाउंट लगाई नहीं कि आप जो है जितना आपने कमाया था सारा का सारा जीरो हो गया। तो बुध को सही रखना जरूरी है। जरूरी नहीं कि आप lottery, सट्टा या जुए के लिए ही बुध को सही रखें, बुध को सही रखना जरूरी होता है। जैसा कि budh ke upay मैंने बताए हैं कि रात को आप हरी मूंग भिगा के सुबह पक्षियों को डालते रहें। साथ ही साथ आप स्टील का छल्ला छोटी उंगली में पहन के रखिए, budh ka chhalla, अगर आपकी कुंडली में बुध कहीं भी मंदा है।
और इसके साथ साथ आप अपनी बहन, बुआ, मौसी इनकी सेवा करते रहें, इनको कहीं पर भी परेशानी ना होने दें, अपने लेवल पर जितना हो सके इनका ख्याल रखते रहें। तो यही सब चीज़ें हमें ध्यान रखकर ही आगे बढ़ना है। और आपकी कुंडली में अगर बुध कहीं पर जो है नेगेटिव है तो आपको जुआ, lottery, सट्टे से दूर रहना है। और अगर अपने बुध को आप अच्छा रखेंगे तो आपको ओवरऑल लाइफ में जुआ, lottery, सट्टे से कहीं गुना ज़्यादा आपको पैसा मिल जाएगा। ज़रूरी नहीं कि शॉर्टकट में ही आप पैसा कमा पाओगे, आपके अंदर इतनी काबिलियत होगी कि आप कभी ना कभी जो है सही समय पे और सही तरीके से पैसा कमा लोगे। तो दोस्तों I hope आप लोगों को ये इन्फॉर्मेशन समझ आई होगी और कुछ हिदायतें समझ आई होंगी अपने बुध को अच्छा रखने की, बुध संबंधी जुआ, lottery, सट्टा इनसे दूर रहने की बात भी मैं बोल रहा हूँ। अगर ऐसी कंडीशन है तो सोच समझ के ही आगे बढ़िए, नहीं तो अगर आपका मन है, आपका शौक है, कभी-कभी छोटी-छोटी अमाउंट लगाते हैं तो एक एक आपको उपाय बताता हूँ। जो लोहे का संदूक होता है, जो शादियों वगैरह में नॉर्मली देखते हैं, तो वो लोहे का संदूक आप किसी लड़की को ज़रूर दान करें या फिर लोहे की अलमारी वगैरह दान करें। लोहे की वस्तु जो होगी वो आपने लड़की को देनी है, यानी कि बुध और शनि का कॉम्बिनेशन हमें यहाँ पे करना होता है, तब ऐसे में आपका बुध अच्छा होता है। अगर बुध मंदा है तो उसके उपाय मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ कि नाक छेदन कराएं, हरे का दान करें, हरी चीज़ें मत पहने। बुध राहु का कॉम्बिनेशन है तब आपको बुध को सही करना है, राहु के उपाय करने हैं। पर यहाँ पर बुध को एक असली मदद जो है शनि ही दे सकता है, क्योंकि शनि है चुस्ती चालाकी और बुध है बुद्धि, यानी कि बुद्धि का होना ना होना बेकार है जब तक आपकी बुद्धि में चुस्ती चालाकी ना हो, जो कि शनि होती है। तो नेक्स्ट वीडियो पोस्ट में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए और एंजॉय करिए गर्मी। बहुत पसीना आ रहा है, देखिए ऊपर पंखा भी चल रहा है फिर भी पसीना टपक रहा है। चलिए कोई बात नहीं, दोबारा मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपने भाई को आज्ञा दीजिए। नमस्कार।